Good Modicare morning friends, good Modicare morning, good Modicare morning, good Modicare morning. आपका एक बार फिर से हार्दिक अभिनंदन और स्वागत एक प्यारे से सेशन में। लीडर्स आठ बज के बीस मिनट पे रोजाना हम मिलते हैं सिर्फ बीस मिनट के लिए, और उस बीस मिनट के दौरान, उस बीस मिनट के दौरान हम बात करते हैं कुछ खास, कुछ बेहतरीन, कुछ स्पेशल। और जल्दी से एक मिनट में अपनी पूरी टीम को बुला लीजिए, क्योंकि आज भी मैं आपके लिए कुछ बेहतरीन लेकर आया हूं। खुशियों की तलाश, खुशियों की तलाश हर किसी को होती है, खुशियों की तलाश। जल्दी से अपनी पूरी टीम को इनवाइट कर लीजिए। शुरू करते हैं ठीक आठ बज के बीस मिनट पे। Thank you, thank you so much. चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से एक शानदार सेशन में। और आज का इस सेशन का जो लेसन है वो है खुशियों की तलाश। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, मैं आपका दोस्त, आपका साथी, आपका बिजनेस पार्टनर, आपका डाउनलाइन, आपका अपलाइन, आप जैसे चाहे वैसे मुझे ट्रीट कर सकते हैं, बशर्ते आपके घर में टोकरे भर भर के, टोकरे भर भर के खुशियां आनी चाहिए, टोकरे भर भर के आपको अच्छी हेल्थ मिले, टोकरे भर भर के आपको रोकड़ा मिले। बस यही मेरी ख्वाहिश है, यही मेरी चाहत है, यही मेरी इच्छा है, यही मेरा उद्देश्य है। इसीलिए रोजाना मैं आपके साथ हमेशा बना रहता हूं और आगे भी, आगे भी आखिरी सांस तक मैं इसी तरह से आपके साथ बना रहूंगा, बशर्ते आप मेरे साथ टिके रहे, जमे रहे, बने रहे। Leaders, crown diamond director Naresh Saini Jhunjhunwala, पिछले करीब करीब सैंतालीस महीनों से मैं मोदी केयर को अपनी जिंदगी में रमा बसा चुका हूं। मोदी केयर मेरी नसों में बहता है खून की तरह। मोदी केयर उठते बैठते, हंसते खेलते, नाचते कूदते, हंसते मुस्कुराते, रोते जागते सोते मैं मोदी केयर को फील करता हूं, मोदी केयर को एंजॉय करता हूं, जी भर के जिंदगी को जीता हूं और हर पल हर लम्हा मोदी केयर के नाम मैं कर चुका हूं।
और लीडर्स, आखिरी सांस तक मैं आपके साथ हमेशा बना रहूँगा और मेरा वादा है सिर्फ़ सांसों तक का सफ़र हमारा नहीं रहेगा, उसके बाद भी रूह में रूह में आपके मैं बना रहूँगा, बसा रहूँगा हमेशा आपके साथ में। यही प्यार, यही साथ, यही एनर्जी, यही ऊर्जा, यही विश्वास मैं आपके साथ बनाए रखूँगा। ईश्वर हमेशा अपने आशीर्वाद, अपनी असीम अनुकंपा अनुकंपा बस बनाए रखे और आप सब मेरे साथ यूँ ही बने रहे, आप सब मेरे साथ यूँ ही बने रहे। लीडर्स, सैंतालीस महीनों से जो मैंने पहले ये जो शुरुआत करी थी, सैंतालीस महीनों पहले मैंने जो शुरुआत करी थी, इस सफ़र में मैंने बहुत कुछ पाया है, बहुत कुछ देखा है, बहुत कुछ सीखा है और उसका पूरा क्रेडिट मैं देना चाहूँगा आप सभी को, अपनी प्यारी सी टीम को, और उससे भी बड़ा क्रेडिट देना चाहूँगा मैं हमारे ग्रेट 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 गुरुओं को, राम सर, अरुण सर और वीरू सर। मेरी ज़िंदगी में आए ब्रह्मा विष्णु महेश की तरह आप तीनों को मैं क्रेडिट देना चाहूँगा। पूरा मेरी कामयाबी का, मेरी सफलता के पीछे जो भी जो भी हाथ है वो मेरे टॉप अप्लायंस का है, मैनेजमेंट का है, गुरुओं का है और आप सब प्यारी प्यारी टीम का है। चलिए लीडर्स, धन्यवाद करता हूँ आप सभी का कि आप सिर्फ़ एक छोटे से शॉर्ट नोटिस पे हमारे बीच में होते हैं और 20 मिनट के इस प्यारे से सेशन में हमारे बीच में पहुँच जाते हैं कुछ यूनिक सीखने के लिए, कुछ यूनिक जानने के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, खुशियों की तलाश। यस my dear friends, जन्म से लेके मरने तक हर इंसान को इसकी तलाश रहती है। हर कोई चाहता है कि खुशियों भरी उसकी ज़िंदगी हो, हर लम्हा खुशियों से भरा हो। क्या ये पॉसिबल है? क्या ये संभव है? विचार कीजिएगा, सोचिएगा इस विषय में, क्या यह संभव है कि हर पल हर लम्हा सिर्फ़ खुशियों से भरा हो, सिर्फ़ दिन ही दिन हो, रात ना हो, रात ही रात हो, दिन ना हो, अंधेरा ही अंधेरा, उजाला ना हो, उजाला ही उजाला हो, अंधेरा ना हो, क्या ये संभव है? जवाब चैट बॉक्स में देते रहिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं शुरुआत करता हूँ एक छोटे से बच्चे की कहानी से। आप उसको अपने आप पे ले सकते हैं, आप मुझ पे ले सकते हैं, या किसी भी पर्टिकुलर व्यक्ति जो इस दुनिया में इंसान बनकर पैदा हुआ है उस पे ले सकते हैं। जब मैं बच्चा था और मैंने अपनी पहली बाइक खरीदी, जब मैं बच्चा था और मैंने पहली अपनी बाइक खरीदी थी, तब मैं बहुत खुश हुआ था, बहुत खुश हुआ था, बहुत खुश हुआ था। रोज़ाना मैं उसको देखता था, निहारता था, मन ही मन में बहुत खुश होता था। रात को जब मैं पहली बार लेकर आया था तो उसके उस, उस पर ही बैठा रहा, पूरी रात उस पर ही बैठा रहा और उसी पर मैंने बैठ के खाना खाया, उसी में बैठे बैठे मैं सो गया। लीडर्स, जब सुबह उठा, सुबह उठा तो मैंने अपने आप को बेड पर पाया, क्योंकि गार्जियन पेरेंट्स उन्होंने मुझे उठाकर बेड पे सुला दिया था। लेकिन जब पहली बार मेरी बाइक बाइक आई थी तो कुछ दिनों तक मैं बहुत खुश हुआ था। कुछ दिन बीते, कुछ हफ़्ते बीते, कुछ महीने बीते और शुरुआत में तो मैं उस बाइक को बहुत अच्छे से साफ़ करता था, धोता था, रगड़ रगड़ के धोता था। अक्सर ये कहानी हम सबकी होती है, धोता था। लेकिन कुछ महीने जब बीते उसके बाद मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ उतनी ही इस बाइक साफ़ करता था जितनी जगह पे मैं बैठता था, यानी कि सिर्फ़ मेरे बैठने की सीट को मैं साफ़ करता था। ऐसा क्या था कि शुरुआत में मैं बहुत खुश था और उसके बाद खुशी कहीं गायब हो गई। मैंने सोचा शायद इसमें खुशी नहीं है। फिर मैं, मुझे किसी ने बोला, बेटा, बाइक में खुशी नहीं है, आप अपनी ग्रेजुएशन पूरी कीजिए, पढ़ाई पूरी कीजिए। तो लग गया मैं पढ़ाई पूरी करने में खुशी की तलाश में और अपनी कॉलेज पूरी की, कॉलेज की डिग्री हासिल की। तो मेरे एक मित्र ने बोला, भाई, सिर्फ़ कॉलेज करने से कुछ नहीं है, पीजी करना पड़ेगा, पीजी करना पड़ेगा, अगर खुशियों की तलाश है तो आपको आपको पीजी करना पड़ेगा, पोस्ट ग्रेजुएट करनी पड़ेगी। लग गया मैं फिर से खुशी की तलाश में, मैं पीजी करने लगा। पीजी करता कर ही रहा था, कंप्लीट मेरा सेशन हुआ कि मेरे पिताजी के एक मित्र मुझे मिले और उन्होंने कहा, बेटा क्या करते हो? मैंने कहा, मैंने अभी ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन पूरी कर ली है। उन्होंने बोला, बेटा पोस्ट ग्रेजुएशन में खुशी नहीं है, पोस्ट ग्रेजुएशन में कामयाबी नहीं है, आपको जॉब करनी पड़ेगी, आपको जॉब करनी पड़ेगी, आपको नौकरी करनी पड़ेगी अगर ज़िंदगी में खुशी चाहते हो, अगर सफलता चाहते हो, कामयाबी चाहते हो, ज़िंदगी में खुशी चाहते हो तो आपको नौकरी करनी पड़ेगी। लग गया मैं नौकरी की तलाश में। ये मेरी कहानी नहीं है, ये हर एक इंसान की कहानी है। मैं खुशियों की तलाश में, कामयाबी की तलाश में मैं ढूँढने लग गया काम, ढूँढने लग गया काम। जब मुझे काम मिला, जब मुझे नौकरी मिली, तो my dear friends, मैं बहुत खुश हुआ, मैं बहुत खुश हुआ। जैसे पहली बाइक लेके खुश हुआ, कॉलेज डिग्री लेके खुश हुआ, पीजी पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री लेके पहली बार खुश हुआ, लेकिन समय थोड़ा बीता, बीतते बीतते वो खुशी कहीं गायब हो गई। कुछ नया ढूँढने की तलाश में, कुछ बड़ी खुशी ढूँढने की तलाश में मैंने उस खुशी को खो दिया। आगे बढ़ा, नौकरी मिली, शुरुआत में दो तीन महीने बहुत मज़ा आया, नौकरी मिल गई, मज़ा आ गया, खुश था मैं, ज़िंदगी को बहुत खुशहाली से जी रहा था। लेकिन उसके बाद जैसे तीन चार महीने बीते, उसके बाद उसके बाद मैं हॉलीडे ढूँढने लग गया कैलेंडर में, और हॉलीडे ढूँढने लग गया कैलेंडर में, और एक दिन पता चला, अरे यार छब्बीस छब्बीस जनवरी की छुट्टी तो मारी गई, छब्बीस जनवरी की छुट्टी तो मारी गई। ऐसे ही खुशियाँ जाती रही मेरी ज़िंदगी से। और फिर पता चला, मेरे रिश्तेदारों ने कहा, बेटा नौकरी में खुशी नहीं है, अब आप शादी कर लो, अब आप शादी कर लो, शादी कर लोगे तो आपको खुशी मिल जाएगी, शादी कर लोगे तो खुशी मिल जाएगी। यस my dear friend, ये जो शादी का लड्डू है, जो खाए वो पछता है, जो ना खाए वो पछता है। शुरुआत में बहुत अच्छा लगा, महीने दो तीन महीने बहुत अच्छा लगा, लेकिन कुछ महीने बीतने के बाद, कुछ समय बीतने के बाद पता चला यार इससे ज़्यादा तो मैं पहले ही खुश था, इससे ज़्यादा तो मैं पहले ही खुश था। चलिए लीडर्स आगे बढ़ते हैं और पता चलता है शादी के बाद परिवार वाले, गार्जियन, माता पिता कहने लग जाते हैं कि अब शादी में खुशी नहीं है, शादी में खुशी नहीं है, सिर्फ़ शादी करने से खुशी नहीं मिलने वाली, अब हमें बच्चा चाहिए। फैमिली में एक छोटा सा बच्चा अगर होगा, अगर परिवार में जब बच्चा होगा तो खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी, खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। और हिंदुस्तान में आपको पता है सिर्फ़ एक बच्चे से नहीं चलता, आपको दो बच्चे चाहिए होते हैं। पहला बच्चा जब आया इस दुनिया में, मैं खुश हुआ, मैं पेरेंट बन गया, हम पेरेंट बन जाते हैं। पहला बच्चा जब आता है, हम पेरेंट बन जाते हैं, लेकिन जब समय बीतता है, वक्त बीतता है, दूसरा बच्चा हमें लेकर आना होता है इस दुनिया में, क्योंकि हर किसी की चाहत होती है हिंदुस्तान में यही है, हम दो हमारे दो। लेकिन पहला बच्चा जब आता है तो आप पेरेंट बनते हैं, लेकिन दूसरा बच्चा जब आता है तो आप रेफरी बन जाते हैं, उनके लड़ाई झगड़े संभालने लग जाते हैं, परिवार में जो किटकिट है उसको देखने लग जाते हैं, खुशियाँ कहीं गायब सी हो जाती है, खुशियाँ कहीं गायब सी हो जाती है। लीडर्स ऐसे ही खुशियों की तलाश में हम आगे से आगे आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं और हम देखते हैं कि जिस पल में हम जी भर के खुश हो सकते थे, वो पल सारे ऐसे ही बीतते चले गए, बीतते चले गए, बीतते चले गए। और एक समय ऐसा आता है कि आपको अब लगने लग जाता है, अब आपको लगने लग जाता है कि यार नहीं हो सकता, हो नहीं सकता। आप हिम्मत हारने लग जाते हैं और आपको ये यकीन हो जाता है कि नहीं नहीं हो सकता। अब अब क्या होता है, अब खुशियों की तलाश में हम आगे बढ़ते हैं और आप फिर अपने जो सपने थे, अपनी जो खुशियों की तलाश में जो आपने ज़िंदगी जी थी, आप जो ढूंढते रह गए थे पूरी ज़िंदगी भर उस खुशी को, वो खुशी अब आप, आप अपने बच्चे में देखने लग जाते हैं। अब आप सोचते हैं कि यस, अब मैं इस बच्चे को एक अच्छी कॉलेज से पढ़ाऊँगा, अब मैं इसको डॉक्टर बनाऊँगा, अब मैं इसको इंजीनियर बनाऊँगा। आप अपनी खुशी की तलाश अपने बच्चे में करने लग जाते हैं। जब वो अच्छी कॉलेज से पढ़ कर आ जाता है तब आप सोचते हैं चलो अब मैं इसके लिए बहू ले आता हूँ, शायद उसको बहू लाने से मुझे खुशी मिल जाएगी। अब आप उसके लिए बहू भी ले आते हैं, लेकिन my dear friends एक बात पूछना चाहूँगा, जब आप अपनी बहू लाके इतने खुश नहीं हुए तो आप बेटे की बहू लाकर क्या खुश हो जाएँगे? क्या खुश हो जाएँगे? क्या खुशी मिल जाएगी? लेकिन आगे बढ़ते हैं, खुशियों की तलाश में लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, लगे रहते हैं। अब आपके विचार आता है मन में, अब पोते का मुँह देख लूँ बस, अब पोते का मुँह देख लूँ बस, अब मैं खुशहाल हो जाऊँगा, पोते का मुँह देख लूँ। ये सब करते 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 टाइम आ चुका है, टाइम आ चुका है आपकी फ़ोटो पे माला टंगने का। ये सब करते करते, खुशियों की तलाश करते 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 फ़ोटो पर माला टंगने का टाइम आ चुका है। जन्म से मौत के सफ़र में, जन्म से इस मौत के सफ़र में सिर्फ़ खुशी की तलाश में हमने पूरी ज़िंदगी निकाल दी, सिर्फ़ खुशी की तलाश में हमने पूरी ज़िंदगी निकाल दी। क्या लगता है आपको, कहाँ है खुशी, कहाँ मिलेगी खुशियाँ? यस my dear friends, विचार कीजिए, चैट बॉक्स में जवाब दीजिए। खुशियों की तलाश में पूरी उम्र बिता दी आपने, खुशियों की तलाश में पूरी उम्र बिता दी मेरे दोस्त। खुशी कहाँ है, ढूंढिए। वो खुशी कहीं और नहीं है, वो खुशी आपके अंदर छुपी है। हर पल हर लम्हा आपको जीना होगा जी भर के। जो भी मेरे पास है वो सब खास है, जो भी मेरे पास है वो सब खास है, जो भी मेरे पास है वो सब खास है। और बेहतर के लिए एक्शन में रहिए, क्रिएटिव रहिए, एनर्जेटिक रहिए, मोटिवेट रहिए, लेकिन जो है उसके लिए धन्यवाद दीजिए परमपिता परमेश्वर को और हमेशा खुश खुश रहिए, मौज मनाइए, मस्त रहिए, क्योंकि बीते हुए कल में और आने हुए कल में ज़िंदगी नहीं है मेरे दोस्त। जो भी ज़िंदगी है, जो भी खुशी है, जिस खुशी की तलाश में पूरी उम्र आपने बिता दी, पूरी ज़िंदगी निकाल दी, वो खुशी आज में है, अब में है। मैं आपको कहना चाहूँगा ऐसा ही होता है हमारे साथ मोदीकेयर बिज़नेस में भी।
मोदी केयर बिज़नेस में भी ऐसा ही होता है। जब पहली बार इस अपॉर्चुनिटी को आप देखते हो, बहुत एक्साइटेड हो जाते हो, डेमो देखते हो, प्लान देखते हो, लोगों की सक्सेस स्टोरी सुनते हो, बहुत एक्साइटेड हो जाते हो, बहुत खुश हो जाते हो, यस अब मैं कर डालूँगा, मैं चीर दूँगा, मैं फाड़ दूँगा, सारे सपने पूरे कर लूँगा। और आप ज्वाइन हो जाते हो मोदी केयर में, सेवन परसेंट पे आते हो और बहुत खुश होते हो। वो खुशी दस दिन, पाँच दिन, पंद्रह दिन, एक महीना रहती है और उसके बाद आप रेट रेस में लग जाते हो और बड़ी खुशी की तलाश में लग जाते हो और भूल जाते हो कि जो आनंद आपको मिल रहा था उस आनंद को, उस खुशी को एंजॉय करने की बजाय आप दस परसेंट, तेरह परसेंट, पंद्रह परसेंट, सोलह percent, director, senior director, director बनूँगा तब खुश हो जाऊँगा, सीनियर डायरेक्टर बनूँगा मैं तो ट्रेवल फंड जब मुझे मिलेगा ना विदेश यात्रा का, जब मैं खुशियाँ मनाऊँगा और उसके बाद और लंबी दौड़, अब तो मेरी जब कार आएगी तब मैं खुशियाँ बनाऊँगा, मैं बहुत मज़े करूँगा, मैं बहुत कूदूँगा, बहुत मस्ती करूँगा। अब तो मुझे ना जब एक लाख का, पचास हज़ार का, एक लाख का, दो लाख का चेक आएगा तब मैं खुशियाँ बनाऊँगा, तब मैं नाचूँगा, तब मैं झूमूँगा। नहीं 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 नहीं, अब तो मेरी कार आ जाएगी ना, अब तो मेरी कार आ जाएगी, वो दस लाख की कार आ जाएगी, वो पाँच लाख की कार आ जाएगी, पंद्रह लाख की कार आ जाएगी, तब मैं खुशियाँ मनाऊँगा। खुशियों की तलाश जारी है, खुशियों की तलाश जारी है, पता नहीं कब हमारी बारी है, पता नहीं कब हमारी बारी है। वो ऊपर वाला जिसने हमें साँसें बख्शी है उसका धन्यवाद दीजिए और हर सांस का, हर सांस के साथ अपनी ज़िंदगी को जी भर के जी लीजिए, अपने हर सांस के साथ अपनी ज़िंदगी को जी भर के जी लीजिए। मैं आपको यही कहना चाहूँगा मेरे दोस्त, जब कार आ गई, जब कार आ गई तब भी खुशियाँ नहीं मिली। कुछ समय कार में खुश थे, लेकिन उसके बाद घर के सपने में खुशियाँ तलाशने लग गए, घर के खुशियाँ में तलाशने लग गए, फिर रोकड़े में तलाशने लग गए, और अरबपति खरबपति बनने में खुशियाँ तलाशने लग गए, अपनी टीम में कार्य लाने में, टीम में कामयाबी लाने में खुशियाँ तलाशने लग गए। मेरे दोस्त, इन सब चीजों में खुशियाँ हैं, लेकिन वो पल दो पल, दिन, सप्ताह, कुछ महीने, कुछ साल के लिए वो खुशी है। अगर आपको हर पल हर लम्हा हमेशा खुश रहना है, जी भर के आपको खुश रहना है, ज़िंदगी को जी भर के जीना है, हर लम्हे को एंजॉय करना है, तो आप खुश हो सकते हैं, हमेशा हर पल खुश हो सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा, गौर फरमाइएगा, जब आप सुबह उठते हैं, उठकर जब आप उठकर जब आप अपनी आँखें खोलते हो और आपकी आँखें खुल जाती है, आप अपने हाथ पैर हिलाते हो, वो हिल जाते हैं, तो आप खुश हो सकते हो कि यस यस मैं ज़िंदा हूँ और मेरी धड़कनें चल रही है, मेरी साँसें चल रही है। धन्यवाद परमपिता परमेश्वर का एक और शानदार दिन देने के लिए। आप खुश हो सकते हो जब आप अपने पैरों से चलते हो, आप खुश हो सकते हो जब अपने हाथों से आप कुछ पकड़ते हो, कुछ उठाते हो, आपकी नाक काम कर रही है, आपके कान काम कर रहे हैं, आपकी आँखें काम कर रही है, आपका दिल काम कर रहा है, आपका गुर्दा, आपका लीवर काम कर रहा है। आप खुश हो सकते हो और धन्यवाद दे सकते हो हर लम्हे के लिए। आप अपने परिवार के साथ जो वैल्यूएबल टाइम बिता रहे हो, इस लॉकडाउन में जब अपनी फैमिली के बीच में आप बैठे हो, आप कुछ खेलते हो, कूदते हो, लड़ते हो, झगड़ते हो, मस्ती करते हो, नाचते हो, कूदते हो, हर एक पल में, हर एक लम्हे में खुश हो सकते हो। मैं एक छोटा सा वाक्य और जल्दी से आपको बताना चाहूँगा। मेरे एक मित्र थे, बहुत अच्छे, बहुत गहरे और बहुत अच्छी प्रोफ़ाइल थी, बहुत बड़ा पैसा था, रोकड़ा गाड़ी, घर, घोड़ा, विदेश यात्रा, सब कुछ था उनके पास, सब कुछ था। लेकिन मैंने उनको कभी इस तरह से खुश नहीं देखा था ज़िंदगी में। वो हमेशा खुशी की तलाश में ही लगे रहे पूरी उम्र भर।
लेकिन एक बार एक वाक्य हुआ, उनका हाथ का जो अंगूठा है, उसके हाथ का जो अंगूठा है, उनको कोई चोट लगी और चोट लगने की वजह से उनका हाथ का जो अंगूठा है वो डैमेज हो गया और ऑपरेशन करवाने की नौबत आई और डॉक्टर ने कहा इस पे ढाई लाख रुपए खर्च होंगे, ढाई लाख रुपए खर्च होंगे। My dear friends, ढाई लाख रुपए खर्च करवा के उन्होंने ऑपरेशन करवाया और ऑपरेशन करवाने के बाद कुछ एक्सरसाइज करने के बाद कुछ समय जब बीता और उसके बाद जब मेरी उनसे मुलाकात हुई, उनसे मेरी मुलाकात हुई तो वो अपने हाथ का अंगूठा हिला हिला के, हिला हिला के मुझे दिखा रहे थे थोड़ा थोड़ा और वो बहुत खुश हो रहे थे। देखो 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 नरेश जी मेरा अंगूठा हिल रहा है, देखो नरेश जी मेरा अंगूठा काम कर रहा है, ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है। मेरे दोस्त, ऑपरेशन करवा के उस अंगूठे को ठीक करके हिला हिला के दिखा रहे हो, क्या इससे पहले ज़िंदगी में ये अंगूठा नहीं हिल रहा था? क्या आपके हाथ पैर नहीं हिल रहे थे? क्या आप ज़िंदा नहीं थे? क्या आपकी साँसें नहीं चल रही थी? आप उस वक्त भी खुश हो सकते थे जिस वक्त आप एक एक सांस ले रहे थे, एक एक धड़कन आपकी धड़क रही थी। आपको जो पल, जो खुशियाँ, जो ज़िंदगी दी है ईश्वर ने, जो बख्शा है इस नेचर ने, इस प्रकृति ने, आपको ऑक्सीजन दिया भर भर के, भर भर के ऑक्सीजन दिया है, दुनिया के बेहतरीन नजारे दिए हैं, दुनिया के बेहतरीन नजारे दिए हैं, खूबसूरत परिवार दिया है, बहुत अच्छी फैमिली दी है, दोस्त दिए हैं, आपको चैलेंज दिए, आपको मज़बूत करने के लिए चैलेंज दिए, आप अपने आप को साबित करने के लिए आपको मौका दिया है। हर एक चीज में आप खुशी तलाश सकते हो, हर जगह पे आप खुश रह सकते हो। इंतज़ार मत कीजिए कि आने वाले कल में जब मुझे ये मिल जाएगा तब मैं खुश हो जाऊँगा, आने वाले कल में जब मुझे ये हासिल हो जाएगा तब मैं खुश होऊँगा, तब मैं नाचूँगा, तब मैं झूमूँगा। नहीं, अगर ज़िंदगी में सफल होना चाहते हो, सही मायने में ज़िंदगी को जी भर के जीना चाहते हो, शान से जीना चाहते हो, तो हर लम्हे में खुश रहिए। खुशियों की तलाश में अपनी ज़िंदगी को मौत की तरफ़ मत लेके जाइए। ज़िंदगी को इस अंदाज में जिए कि मौत को भी शर्म आने लग जाए कि यार अगर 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 कुछ बनना है तो इस व्यक्ति जैसे मुझे बनना है, इसके जैसे मुझे भी ज़िंदगी जीनी है, तो ज़िंदगी और मौत भी आपके साथ झूमने लग जाएँगी, ज़िंदगी और मौत भी आपके साथ झूमने लग लग जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आज के इस लेसन से आप अपने जीवन में ये ज़रूर उतारेंगे कि आप हमेशा खुशियों की तलाश में लापरवाह ना होके अपनी ज़िंदगी को सिर्फ़ काटेंगे नहीं। आज के बाद आप अपने इस पल के बाद, इस लम्हे के बाद, इस सेशन के बाद आप अपने इस जीवन को जी भर के जिएँगे। आपको जो मिला है, जो मिल चुका है, वही आपके लिए बेहतर है। समय के साथ और सारी चीज़ें आपको मिलती चली जाएगी। एक बात हमेशा याद रखिएगा, जो आप चाहते हैं वो आपको कभी नहीं देता है भगवान। जो आप चाहते हैं ईश्वर वो आपको कभी नहीं देता है। ईश्वर आपको हमेशा वो देता है जो आपके लिए ज़रूरी होता है, जो आपके लिए ज़रूरी होता है। और साथ ही साथ आपको हमेशा वो मिलता है जिसके लिए आप डिजर्व करते हो, जिसके लिए आप डिजर्व करते हो। लेकिन एक बात और ख्याल रखिएगा, जब आप हँसते मुस्कुराते चेहरे के साथ जब इस दुनिया के सामने जाएँगे, हँसते मुस्कुराते हुए, हँसते नाचते गाते हैं, खेलते कूदते हुए जब आप लोगों के बीच में रहेंगे, परिवार के बीच में रहेंगे, तो आप बहुत सारे लोगों के लिए खुशियों का कारण बनेंगे। उनकी खुशियों की तलाश।
उनकी खुशियों की तलाश आपके चेहरे को देखकर पूरी हो जानी चाहिए। उनकी खुशियों की तलाश, लाखों करोड़ों लोगों की खुशियों की तलाश आपसे मिलके पूरी हो जानी चाहिए मेरे दोस्त, आपसे मिलके पूरी हो जानी चाहिए। अगर आपने सही मायने में इस तरह की ज़िंदगी को लीड किया, सही मायने में इस तरह से आपने अगर अपनी ज़िंदगी को जिया, तो खुशियों की तलाश आपकी अभी इसी वक्त पूरी हो चुकी है। आप खुश हो सकते हो, नाच सकते हो अपने हाथ उठा के, आप झूम सकते हो मोबाइल पे गाना बजा के। अगर मोबाइल पे गाना नहीं बज रहा है तो आप अपने आप से तालियाँ बजा के नाच सकते हो, झूम सकते हो कि यस मैं बहुत खुश हूँ, मैं इंसान हूँ। क्या पता इंसान नहीं होते तो गधे होते, आप घोड़े होते, आप चूहे होते, आप बिच्छू होते, पता नहीं कहीं उल्लू बन के उल्टा लटके होते, पता नहीं क्या होते। Thanks to God कि मैं इंसान हूँ और इंसान के साथ होने के साथ साथ मैं सपने देख सकता हूँ, उनको पूरा कर सकता हूँ और अपनी ज़िंदगी की खुशियों को मैं व्यक्त कर सकता हूँ, ज़िंदगी को जी भर जी सकता हूँ, जी भर जी सकता हूँ। Thank you so much, thank you so much. उम्मीद करता हूँ आज की सेशन को आप अपने जीवन में ज़रूर उतारेंगे, खुशहाल रहेंगे, मस्त रहेंगे, खुश रहेंगे, ज़बरदस्त रहेंगे और इसी तरह से, इसी तरह से, इसी तरह से आप हमेशा मुस्कुराते रहेंगे। एक प्यारी सी मुस्कान मैं चाहता हूँ आपके चेहरे पे हो और इस वक्त जो भी आपको देख रहा हो या फिर इस वक्त जिससे भी आप मिलोगे, आज से अभी से आप मुस्कुराना, खिलखिलाना, झूमना, नाचना शुरू कर दोगे, क्योंकि क्या पता मेरे दोस्त कल हो ना हो, क्या पता मेरे दोस्त कल हो ना हो। ज़िंदगी का जो सफ़र है, ज़िंदगी का जो सफ़र है वही असली खुशी है। मंजिल पर जाकर कौन खुश हुआ है मेरे दोस्त, मंजिल पर पहुंचकर कौन कितनी देर तक खुश हुआ है। अगर खुशियाँ छुपी हुई है तो वो सफ़र में छुपी हुई है, मंजिल पे जाके तो हर कोई धीरे धीरे अपनी खुशियों को अपने हाथ से रेत की तरह जाते हुए देखता है और पछताता रहता है कि शायद खुशी तो, असली खुशी तो वही थी जो मैं सफ़र के दौरान महसूस कर रहा था। आपको हमेशा लगता भी होगा कि जब मैं बचपन में स्कूल जाता था तब बहुत खुश था, लेकिन जब आप बचपन में बच्चे थे तो स्कूल जाना ही आपको सबसे बड़ी महाभारत लगती थी, वही आपको सबसे ज़्यादा दर्द देता था। बचपन में कुछ खुशियाँ तलाशते रहे, जब बच्चे थे तो जवानी में खुशियाँ तलाश रहे थे, जब जवान थे अब आगे की आगे की फ्यूचर में खुशियाँ तलाश रहे हो। ऐसी गलती हमें नहीं करनी है। जो भी है वो आज है, अभी है, तो जी भर के जिए, जी भर के खुश हो जाइए, मौज मनाइए, मस्त रहिए, खुश रहिए, ज़बरदस्त रहिए। आपसे जो मिले उसको भी खुशियाँ बांटिए, आप जिससे मिलो उनसे खुशियाँ शेयर करो और ज़िंदगी को जी भर के जियो, यही मेरा कहना है। Thank you, thank you so much. दिल से, दिल से, दिल से अभी आभार आपका, दिल से धन्यवाद आपका। आप हमारे साथ शॉर्ट नोटिस पे हमारे साथ बने रहते हो और हमारे साथ जुड़े रहते हो। आपका प्यार, आपका आशीर्वाद, आपका सानिध्य इसी तरह से मुझे मिलता रहे और मैं आपके बीच में वादा करता हूँ कि ज़िंदगी भर, ज़िंदगी भर हमेशा इसी तरह मुस्कुराता रहूँगा, हंसता खेलता रहूँगा। और आपने नोटिस भी किया होगा कि मैं कोई पल आने का या कोई पद आने का या कोई लेवल आने का या कोई इनकम आने का इंतज़ार नहीं करता हूँ। हर ओकेजन पे, हर मौके पे, हर हर लम्हे में, हर मीटिंग, ट्रेनिंग, सेमिनार में मैं अपनी ज़िंदगी को जी भर के जीता हूँ। मैं हमेशा खुशहाल रहता हूँ और खुशियों की तलाश में मैं अपना वक्त जाया नहीं करता।
मैं हमेशा खुश रहता हूँ, क्योंकि मेरे पास जो भी है, जो भी मेरे पास है, वो खास है, वो मेरे लिए खास है। जो भी मेरे पास है, वो मेरे लिए बहुत खास है और आप सब भी मेरे लिए बहुत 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 खास हो। आप सब भी मेरे लिए बहुत खास हो। इसी तरह से आप अपनी ज़िंदगी में रोशनी भरे रखिए और साथ ही साथ लोगों की ज़िंदगी में भी रोशनी भरते चले जाइए। Thank you so much स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, रोज लो, मौज लो, नहीं मिले तो खोज लो, रोज लो, मौज लो, नहीं मिले तो खोज लो और आपको खुशियाँ भर भर के मिलेगी, ये मेरा वादा है। बस बने रहिए, डटे रहिए, आपकी जीत सुनिश्चित है। मोदी केयर दुनिया का सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म और सबसे बेहतरीन फैमिली के आप हिस्सा बन चुके हैं। आप सबको मेरा सलाम, आप सबको मेरी तरफ़ से बहुत सारी खुशियाँ। अपने अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपने परिवार के साथ खुशियों के पल बांटते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम। कल फिर मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।